नमस्कार दोस्तों आज है 4th में और आज मैं आपको बहुत ही बढ़ियां सा एक फर्टिलाइजर बताने वाली हूँ जो कि अपने सभी प्लांट्स में आप दे सकते हैं तो बिल्कुल किचेन वेस्ट बताने वाली हूँ और किचेन वेस्ट में क्या चीज है उसमें है सबजि है कि अपने सबीके आपको फलों के छिलके और इस में इस के डाला है दो चीजए और डाला है तो और और बहुत ही अच्छा सा इसले लाइजर है और बिलकुर ग्रमान मैं तकी तो ऐसको मैं दिखाती हूं कि और ना मैं चालुकं का रिखा रह घान था ए तो तो देख़े के के पहले मैं आपके पर्स्लेन और नहीं नहीं कुछ भी लगा दिखा हैं और नहीं को stuffs इसका नहीं नहीं कोई काम तो क्या था यह आपको बताती हूं यह सब जो फटिलाजर में बनाती हूं तो इन्हीं को भी बिस दाल दिया था तो तरीके से यह देख़े अब यह इतना भर भर की इतनी मोटी हो गई है इसको यहां से अटाना यह मेरा वह लगा हुआ है पींक वाला इसको क्या बोलते हैं गुड है जूब इस देना है तो यह देखे यह पानी चैसा से पांच दिन हो चुक है और चार पांस दिन हो चुका है इसमें क्या चीज है वो आपको मैंने भी बताया कि इसमें यह देखे तर्बूच का चलका है और लौकी का भी है लौकी हो गया खीरा हो गया आलू हो गया मतलब जो भी सीजन में सबजियां फल आते हैं वो कोई भी मतलब आपके एरिया में आपकी तरफ जो भी आता हो जो भी ठीक है ना वो सब है और दो चीजें क्या है वो भी और बताऊंगी मैं आपको तो ये तो चिलका हो गया सबजी का फल का लेकिन अब इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है जो समझने वाली बात है वो चीज़ आप समझे है कि मान लीजे इसको डाली उट करके यूज़ करना है लेकिन अगर जैसे कि माल लिजे मैंने लिया है एक किलो चिलका लिया है चिलका एक किलो चिलका मतब सारा चिलके मिला करके एक किलो है मेरा हैं और तो मैं जैसे की तो कैसा है यह तरह से एक चाल लूँ इसी में जो है इसी में खीरे का भी वह है नीबू का भी एक दो तुकड़े नीबू के भी प जो करते हैं करती हूं मैं तो बहुत ही एक दब नाप तौल के तो देखो नहीं हो सकता कि यह आप कोई वेट मशीन लेकर बैठी हूं एक अंदाजे से मैं आपको बता रही हूं कि माल लीजे एक किलो मैंने छिलका लिया है और उससे आपको 10 लीटर आप फर्टिलाजर बनाए और मैं बना रही हूं ठीक और यह लूद कि अब यह लोटा है तो यह लगता है कि यह वाला झालता है नगा लियुहर? तो यह एक लिटर का शायद होता है, एक होगा, सबाव होगा, जैसे भी हो, इसी के एसपास होगा, तो मैंने यह देखो एक लिटर यह वाला लिक्विड ले लिया, ठीक है, अब इसमें, इसमें, नाइन पार्ट आपका, नाइन और बन का रेशियो हो गया, तो मतलब यह इसलिए मैं यह बात बोल रही हूँ, और अभी मैंने आपको यह भी अभी तक लताया नहीं है, कि इसमें जो है, मैंने दो चीज़ें और क्या है, इसलिए क्योंकि पहले मैं क्वान्टिटी की बात कर लूँ, मैं विल्कुल नहीं चाहती कि आपका प्लांट खराब हो, क्यो अपने तीन किलो चिलके, तीन चार किलो चिलके ले लिए, बाल्टी यही दस लीटर के लिए, और उसके बाद जो है, डाइलूट भी कितना ही कर लेंगे, मैं दस एक किलो चिलके से, मैं दस लीटर बना रही हूँ, और आप अगर तीन किलो चिलके से, चार किलो चिलके से, भी अगर आप 10 लीटर मनाऊगे तो वह बहुत ज्यादा गाड़ा हो जाएगा बहुत स्ट्रॉंग हो जाएगा और स्ट्रॉंग होने की बज़त से प्लांट खराब हो सकती है ठीक है ना कुछ भी हो ये छिलकों में बहुत ज्यादे न्यूट्रेंट होते हैं जितने कलर फु न्यूट्रेंट मैक्रो न्यूट्रेंट सब कुछ न पीके मतलब जितना भी है नाइट्रोजर्ण फोस्फोर्ण पोटेश्यम सब कुछ मिलेगा ठीक है ना तो इस चीज का आपको ध्यान रखना होगा कि कौन्टिटी का ध्यान रखना होगा यह नहीं कि पूरा भर-भर के यहां तक छिलका भर दिया पूरा बाल्टी में भर दिया यहां तक और उसके बाद जो है वो कितना ज्यादा घड़ा निकलेगा तो आपको पानी की मात्रा बढ़ा देनी होगी ठीक है ना जैसे कि में एक किलो छिलके में मेरा दस लीटर बन रहा है तो अगर आपने तो जरूरी है मैं इस चीज को बार बार कह रहे हूं आप किसी भी प्लांट में और गैनिक फर्टिलाजर ही क्यों नहीं हो बहुत जादा गाढ़ा स्ट्रॉंग डाल दोगे तो प्लांट खराब हो जाका चाहे मौसम कुछ भी हो इससे गर्मी से लेना देना नहीं है कोई मतलम नहीं की गर्मी या कुछ है बात यह है कि अपका प्लांट खराब हो सकता है ठीक है इस चीज का तो इस वजह से मेरे का पहले यह बता दूं कि इसको यूँज कैसे करना है और उसका मिट्टी जो है वो देको सूखी है सूखी वैसे भी आजकल सूखी जाती है तनी जल्दी कुकल शाम को पानी दिया था यह सूख गई तो आपने जो है सूखी मिट्टी में थोड़ा थोड़ा दे दीजे और इसको जगे पहला बखाटी हो तो तो देखे जो बड़े-बड़े पुराने प्लांट्स है उसमें आप थोड़ा एक-एक मग करके डाल दीजे जो अभी तो कोई चीज नया प्लांट एक दम अभी लगाया है तो उसमें कोई जरूरत नहीं होती क्योंकि उसमें हम खात पहले ही डाले होते हैं इस तरह से करके जिसमें भी आपको पानी देना है दे दीजे कोई तरह दिक्कत नहीं क्योंकि हमने डायलूट कर दिया अची तरीके से और कितने-कितने दिन पर देना है आप आरामसे 10 दिन पर दे दीजे चिलके अब यह नहीं है कि गब में चिलका है तो करीब रोजी रोज कारे ऐसे कमेंट पर आते हैं कि डेली के डेलीन के जुरी नहीं हमें हफते भर में रह लिए वीक में आपना पानी करके थे दे अपना ध में हम ठीड हो भुलाब आप Is कभी आज किसी को दे दिया एक दो दिन बाद कुछ और बना या तो किसी और प्लांट्स में दे दिया करके तो चले यह भी बता दूं पहले इसमें जो है कि यह नहुंता है मैंने डाला था एक चमछ डाला था बेसन ठोड़ा था क्चममच यह अभी तूरा सोक कर लेगए कुνकि इतना बड़ा सा में रहें कूपना है तो रहें होगा है तो वसे प्राइब हम्हें podéis से होगा तो गुड जैगरी जो होता है अच्छा हुआ कि जब ने भीगाया था ना इसको सोखेया था चिलको को तो और यह बेसन और गुड ढाला था बेसन एक चमच मतलब यह इतना बड़ा जल्दी से बना देगा अपका फटलाजर बहुत अच्छ तेयार हो जाएगा यह मत सोचीएगा कि उससे मीठा से चीटी आएगी चीटी से उससे नहीं आएगी क्योंकि मैंने खुद भी उसमें डाला था और पहले भी बहुत पहले मैंने एक वीडियो बनाया था मुझे याद नहीं है उसमें मैंने आपको गुड़ो डाल के दिखाया था तो जैगरी जो होती है उससे वह हमारे प्लांट्स के लिए मतलब फटलाजर के लिए बहुत अच पूराने जितने भी विवर से उनको मालूम है कैसे बनाती हूँ और बस यही क्या था तो आप वही इस तरह से बनाईए और यूज करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे जो लोग भी बिल्कुल नए हैं जो पहली बार आए उनको ठीक लगे वीडियो तो चलिए यह जो है ना यह वाली बास्केट इसको हटानी है खटाऊंगी रिपॉर्ट करूंगी उसके बाद सब मताब होता कि है ना टेंपरेचर 40 से उपर 40 से उपर चलना है 42 ऐसे करके चलना है 43 गर्मी है थोड़ा तो रिपॉर्ट होने के बाद जब मुझे अपडेट बिल अच्छे सो जाएगा उसके बाद में वीडियो शेयर करूंगी ठीक है तो चलिए थैंक्यू धन्यवाद मैं इन सब को डालती हूं यह वाला अभी उधर बालकनी में भी ले जाके डालूंगी बाकि पता है खतम हो जागा कितना ही निकलेगा अभी यह सारा खतम हो जाएगा फिर से चल के और लाओंगे फर से अच्छा इसको कई बार लोग पूछते हैं कि क्या घरना है जो मैंने पता है ना पहले वीडियो बनाया था तो उसमें कई वाल लोगों ने पूछा था तो आप एको या तो पहले आप जैसे फिक थे ना या तो फिक दो नहीं तो नहीं त तेंग।